नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग को फिर से निफ्टी फिफ्टी में गिरावट देखने को मिली है। हम लोग डेली बात कर रहे थे निफ्टी फिफ्टी में यहाँ पे रेजिस्टेंस था, उसके बाद हम लोग को थोड़ा बहुत पुल बैक देखने को मिला है। तो हम लोग को थोड़ा बाइंग अपॉर्चुनिटी का भी मौका दिख रहा है, क्योंकि आज हम लोग को थोड़ा हैमर कैंडल जैसा भी दिखा है और ट्वेंटी के मूविंग एवरेज पे भी आ चुका है प्राइस। जो हम अपना मेथड लगाते हैं उसको फिर से डिस्कस कर लेते हैं। तो हम लोग ट्वेंटी का मूविंग एवरेज यूज करते हैं, जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा, और दूसरा हम लोग लगाते हैं 200 डेज का मूविंग एवरेज, जो कि आपको पिंक लाइन शो कर रहा होगा। और तीसरा इंडिकेटर दोस्तों हम लोग लगाते हैं पिवट पॉइंट या पिवट लाइन भी बोलते हैं, जो कि सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताता है। तो ऑलरेडी यहाँ पे पिवट था और यहाँ पे रेजिस्टेंस की उम्मीद थी, और वही होता है 18,363 पे एक पिवट था और उस पर हम लोग को थोड़ा सा पुल बैक देखने को मिला है। तो निफ्टी बीस या इंडेक्स फंड में आपको थोड़ा बहुत एसआईपी करना है, तो अगर दो परसेंट का कैंडल आपको दिखता है, दो या डेढ़ परसेंट का कैंडल आपको निफ्टी फिफ्टी में दिखता है, तो आप लोग यहाँ पे बाई कर सकते हैं। और फिर हम लोग ज़्यादा और भी क्वांटिटी बाई करेंगे। 18,400 का रेजिस्टेंस लाइन जो एक बहुत ही बड़ा बैरियर है, क्योंकि यहीं से निफ्टी पिछले बार भी टर्न लिया था और यहीं से फिर से हम लोग को पुल बैक देखने को मिला है। तो इस लेवल को तोड़ता है निफ्टी तो हम लोग को ऊपर का हाइस दिख सकता है, नहीं तो फिर से रेजिस्टेंस लेके हम लोग को फिर से 200 डेज के मूविंग एवरेज तक आते हुए दिखेगा। लेकिन हम लोग पहला क्वांटिटी कुछ बाई कर लेंगे 20 के मूविंग एवरेज पे। तो अगर आपको एसआईपी करना है तो कर सकते हैं कुछ, लेकिन स्मॉल क्वांटिटी में ही बाई कीजिएगा, एक दो परसेंट का अगर ग्रीन कैंडल बनता है उसके बाद। और आज Asian Paints के नतीजे भी आए हैं दोस्तों, लेकिन क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट आया है उसमें नतीजे थोड़े वीक रहे हैं। प्रॉफिट फॉल किया है करीब 18% का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, क्योंकि मार्जिन थोड़ा सा घटा है हायर इनपुट कॉस्ट के वजह से, ऐसा कंपनी ने बताया है। और बात करें हम लोग Asian Paints की सेल्स की, तो इस क्वार्टर में करीब 8527 करोड़ का सेल्स देखने को मिला है। वहीं हम लोग पिछले साल इसी क्वार्टर की बात करें तो 6788 करोड़ का रेवेन्यू था। तो रेवेन्यू में हम लोग को अच्छा खासा इंक्रीज देखने को मिल रहा है Asian Paints में। और लेकिन हम लोग प्रॉफिट की बात करें तो इस क्वार्टर में करीब 1016 करोड़ का प्रॉफिट हम लोग को देखने को मिला है। वहीं पिछले साल दिसंबर 2020 के क्वार्टर में हम लोग को 1238 करोड़ का हम लोग को प्रॉफिट देखने को मिला था। तो हम लोग को 18% के लगभग डिक्रीज देखने को मिल रहा है पैट में। तो Asian Paints के इस नतीजे से हम लोग को किसी भी निष्कर्ष पे नहीं पहुंचना है और हम लोग को होल्ड करना है। क्वालिटी स्टॉक है, आगे हम लोग को प्रॉफिटेबिलिटी देखेगी कंपनी में और ईयर ऑन ईयर पे ग्रोथ हम लोग को भी दिखेगा, क्योंकि इकोनॉमी थोड़ा ओपन अप होगा, कोविड का थोड़ा सिचुएशन भी नॉर्मलाइज होगा, उसके बाद सब नॉर्मल होगा और हम लोग को ग्रोथ देखने को मिलेगा।
और बात करें दोस्तों हम लोग कैसे एंट्री लेते हैं, तो कोई भी स्टॉक में हमारा मेथड होता है कि हम लोग 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में बाई करना पसंद करते हैं। और जैसे ही प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से दूर चला जाता है और बहुत ही बड़ा स्पेस हो जाता है 200 डेज़ के मूविंग एवरेज और प्राइस के बीच में, तो थोड़ा बहुत हम लोग को पुल बैक भी देखने को मिलता है। और वहीं Asian Paints में भी यही हम लोग को देखने को मिल रहा है। यहाँ पे रेजिस्टेंस था और इसी रेजिस्टेंस से हम लोग को पुल बैक देखने को मिला है और प्राइस हम लोग को करीब 200 पॉइंट्स का फॉल देखने को मिला है। 3519 तक प्राइस गया था और अभी करीब 3303 का हम लोग का प्राइस दिख रहा है। तो अभी इस पिवट पे है और थोड़ा बहुत सपोर्ट दिखता है तो बाई कर सकते हैं, नहीं तो नेक्स्ट लेवल हम लोग को यहाँ पे है सपोर्ट, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इस रीजन में हम लोग को सपोर्ट है। बेसिकली 200 डेज के मूविंग एवरेज पे ही आएगा प्राइस, तो हम लोग को बेस्ट एंट्री होगा एशियन पेंट बाई करने का। तो अभी फिलहाल वेट एंड वॉच रखें। तो इस रीजन में करीब 3131 के प्राइस आपको दिखाता है Asian Paints में, तो वहाँ पे बेस्ट एसआईपी हो करने का मौका बनेगा, तो वहाँ पे आप लोग बाई कीजिएगा। थोड़ा सा वेट कर ले एक दो दिन Asian Paints में, लेकिन इसको वॉच लिस्ट में रखें क्योंकि अच्छा खासा हम लोग को फॉल भी देखने को मिल रहा है और क्वार्टरली रिजल्ट भी थोड़ा डिप किया है, थोड़ा स्टॉक प्राइस भी हम लोग को गिरावट देखने को मिल सकता है। तो इसको वॉच लिस्ट में रखें, बाइंग वॉच लिस्ट में। और अगला स्टॉक है दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र की एक दिग्गज कंपनी और मल्टीबैगर रिटर्न हम लोग को निकाल के देने वाला स्टॉक है हैवेल्स। तो हम लोग पिछले साल से लगातार इसमें अपट्रेंड देख रहे थे और प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब आता है। तो यही लोकेशन पे हम लोग बोलते हैं कि यहाँ पे अगर बाई कीजिएगा तो ऊपर की तरफ बड़ा अप मूव आप लोग कैप्चर कर सकते हैं। तो हम लोग को बेस्ट होता है दोस्तों 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में। तो हैवेल्स में एक अच्छा खासा हम लोग को कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है और एक ट्रायंगुलर पैटर्न जैसा भी दिख रहा है। तो ट्रायंगुलर पैटर्न बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता है दोस्तों। अगर दोनों तरफ किसी भी तरफ का आपको ब्रेकआउट दिखेगा, मान लीजिए ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिखेगा तो ऊपर की तरफ हम लोग को मोमेंटम दिखेगा, अगर नीचे की तरफ ब्रेकआउट दिखता है तो हम लोग को और भी प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में और भी अगर वहाँ पे सपोर्ट नहीं ले पाता है तो और भी हम लोग को नीचे दिखेगा प्राइस। इसलिए वेट एंड वॉच रखें, हम लोग ब्रेकआउट का वेट करते हैं। ज़्यादा मोमेंटम इसका डाउनवर्ड का लग रहा है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा बुलिश रहा था स्टॉक। थोड़ा बहुत हम लोग को और पुल बैक दिख सकता है और प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज तक आ सकता है। तो हैवेल्स को भी अभी वेट एंड वॉच करना है, अभी कोई खास हम लोग को इसमें बाइंग अभी नहीं करनी है, लेकिन वॉच लिस्ट में रखे, बाइंग वॉच लिस्ट में रखे, इसमें मौका बन सकता है। और अगला स्टॉक है दोस्तों क्वालिटी आईटी स्टॉक Mindtree. इसके शानदार नतीजे भी आए थे, लेकिन उसके बाद भी हम लोग को लगातार गिरावट देखने को मिल रहा है। तो यही हम बात बोलते हैं, चार्ट पैटर्न भी बहुत ही मायने रखता है। सिर्फ क्वार्टरली रिजल्ट के बेसिस पे स्टॉक प्राइसेस मूव नहीं करता है, एक दो दिन प्राइस मूव कर सकता है, लेकिन मेनली चार्ट पैटर्न को ही फॉलो करेगा। तो Mindtree में भी देख रहे हैं एक लंबा कंसोलिडेशन था और इसमें भी ट्रायंगुलर पैटर्न था। इसमें भी हम लोग पहले भी जिक्र किए थे कि इसमें ब्रेकआउट नीचे की तरफ अगर होता है तो नीचे की तरफ हम लोग को मोमेंटम दिखेगा, इसलिए अभी बाइंग नहीं करना है। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही दूर चल रहा था, क्योंकि हम लोग को पिछले एक साल से बहुत ही ज़्यादा बुल रन इसमें देखने को मिल रहा था, मल्टी बैगर रिटर्न निकाल कर दिया है। तो क्वालिटी स्टॉक है, इसमें बाई करना है लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन फिलहाल इसमें वेट एंड वॉच करें क्योंकि एक ट्रायंगुलर पैटर्न का ब्रेकआउट नीचे की तरफ है तो बहुत ही तेज़ी से नीचे फॉल कर सकता है। डेली हम लोग को फॉल देखने को मिल सकता है और प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज तक भी आ सकता है। तो 3528 का प्राइस तक आप लोग वेट करें, अगर यहाँ तक आपको दिखता है तो हम लोग माइंडट्री को बाई करेंगे, लेकिन फ़िलहाल थोड़ा वेट एंड वॉच करेंगे। और एक और बात दोस्तों, जो कि हर वीडियो में बात करते हैं लेकिन बहुत ही ज़्यादा आवश्यक बात है, इसलिए हर वीडियो में वो बात करना ज़रूरी है कि हम लोग को ज़्यादा डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग नहीं करना है। मान लीजिए कुछ यहाँ बाई करते हैं, कुछ यहाँ बाई करते हैं, कुछ यहाँ बाई करते हैं, कुछ यहाँ बाई करते हैं और पता चलता है 200 डेज के करीब आते आते तक आपका माइनस ट्वेंटी परसेंट किसी भी स्टॉक में चला जाता है और आप पैनिक कर जाते हैं और आपको बहुत लंबा समय तक वेट करना पड़ेगा। तो इसलिए हम लोग पहला बाई करेंगे 200 डेज के करीब में और तब हम लोग अगर यहाँ से भी अगर नीचे हम लोग को मोमेंटम दिखेगा तो नीचे का हम लोग पिवट पे वेट करेंगे और अपना क्वांटिटी को ऐड ऑन करेंगे। लेकिन हम लोग को माइंडट्री में ऐसा गलती नहीं करना है, पहले 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब आने दीजिए, कम से कम इस पिवट तक आता है तो हम लोग बाई करेंगे। और अगला स्टॉक की बात करें दोस्तों तो ये भी क्वालिटी स्टॉक है, परसिस्टेंट सिस्टम्स, और पराग पारिक ने भी इसमें स्टेक उठा रखा है, तो बहुत ही क्वालिटी स्टॉक है और हम लोग को मल्टी बैगर रिटर्न देखने को मिल रहा है पिछले एक दो साल के अंदर ही। कोविड के जब बाद से बुल रन आया है उसके बाद से लगातार हम लोग को अप ट्रेंड परसिस्टेंट सिस्टम में दिखा है। तो अभी फ़िलहाल की हम लोग बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के बहुत ही ज़्यादा दूर चल रहा था और इस पिवट पर रेजिस्टेंस था, तो वहीं से रेजिस्टेंस लेके प्राइस हम लोग को थोड़ा बहुत पुल बैक देखने को मिला है। तो इसमें ज़्यादा डीप करेक्शन की उम्मीद हम लोग को नहीं लगता है क्योंकि एक अभी भी एक बुल रन का ही सिचुएशन है। तो इसमें हम लोग ज़्यादा डीप करेक्शन का वेट नहीं करेंगे दोस्तों। यहाँ पे हम लोग को सपोर्ट जोन दिखता है तो इस सपोर्ट जोन पे आता है करीब 3831, बेसिकली नीचे वाला पिवट तक हम लोग वेट कर लेते हैं, उसके बाद एक परफेक्ट एंट्री बन सकता है। तो थोड़ा बहुत अगर क्वांटिटी बाई करना है तो यहाँ पे बाई करिएगा 3831 के प्राइस पे। थोड़ा बहुत वेट कर लें क्योंकि अभी डाउन ट्रेंड का है ट्रेंड, तो और भी प्राइस फॉल कर सकता है। तो हम लोग परसिस्टेंट सिस्टम में भी वेट एंड वॉच करेंगे, 3831 आपका बेस्ट बाइंग अपॉर्चुनिटी बनेगा वहाँ पे। और अगला स्टॉक है दोस्तों एपीआई बनाने की शानदार कंपनी डिविज लैब। डिविज लैब के बारे में हम लोग पिछले कुछ ही दिनों में बात किए थे, लेकिन बहुत सारे व्यूअर्स का कमेंट था कि डिविज लैब में कब एंट्री हम लोग को लेना है। तो ये स्टॉक तो बहुत ही ज़्यादा मल्टीबैगर हम लोग को देखने को मिल रहा है और लगातार इसमें कभी भी गलती हम लोग को देखने को नहीं मिला है, मतलब प्राइस कभी डाउन ट्रेंड इसमें शो नहीं किया था। लेकिन इस बार हम लोग को देखने को मिल रहा है दोस्तों कि प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से थोड़ा दूर चल ही रहा था और बढ़िया से कंसोलिडेशन के बाद हम लोग को नीचे की तरफ ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है और प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज पर भी कंसोलिडेट कर रहा था। तो यहाँ पे बोले थे थोड़ा बहुत अगर एंट्री लेना है तो ले सकते हैं, लेकिन यहाँ भी कंसोलिडेशन था और बड़ा ग्रीन कैंडल बना भी नहीं, तो एंट्री एक्टिवेशन इसमें नहीं था। तो हम लोग को दिख रहा है नीचे का हम लोग को ब्रेकडाउन ज़्यादातर देखने को मिल रहा है। तो इसमें अभी हम लोग को कोई बाइंग डिवीज लैब में नहीं करना है। बहुत सारे आपको जो एक्सपर्ट्स होंगे वो बताएंगे कि मार्केट फॉल करता है तो हम लोग को बाई करना चाहिए, लेकिन हम लोग को डाउन ट्रेंड में कभी भी बाई नहीं करना है। हम लोग पहले लोकेशंस का वेट करेंगे, पहले 200 डेज़ का मूविंग एवरेज के करीब में, और फिर नीचे का पिवट पे जहाँ पे सपोर्ट लेते हुए दिखेगा वहाँ पे बाई करेंगे। तो डिवीज लैब में अभी कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करना है और हम लोग नीचे का पिवट तक वेट करते हैं। पहला पॉइंट है दोस्तों आपको 4048 तक आप लोग वेट करें। यहाँ पे अगर सपोर्ट दिखेगा तो बाई करेंगे, अगर यहाँ भी सपोर्ट नहीं दिखता है और कोई हैमर कैंडल वगैरह और बड़ा सा ग्रीन कैंडल नहीं दिखता है तो नेक्स्ट हम लोग को बाइंग अपॉर्चुनिटी बनेगा 3427 तक। तो पहले से अगर डिवीज लैब आप लोग बाई कर चुके हैं तो डरना नहीं है, क्वालिटी स्टॉक है, लेकिन ज़्यादा एवरेजिंग भी हम लोग को डाउन ट्रेंड में नहीं करना है, कोई रिवेंज बाइंग नहीं करना है। और हमारा यही टेंडेंसी होता है कि कोई भी स्टॉक अगर निगेटिव में गया हुआ है तो उसको इतना हम लोग बाई करने का कोशिश करते हैं कि पॉजिटिव आ जाए, लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा दोस्तों। अगर स्टॉक डाउन ट्रेंड में है, ऑलरेडी डाउन ट्रेंड में है, तो वो डाउन ट्रेंड में ही रहेगा, आपके बाई करने से वो अप ट्रेंड में नहीं आ जाएगा। तो ऐसा हम लोग को मेथड नहीं लगाना है, हम लोग को कन्वेंशनल तरीका जो ट्रेडिशनल है वही से हम लोग को बाई करना है, अपना मन से बाई नहीं करना है। तो होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। चलिए thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप भी है, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।